आज हम बनाएँगे बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी और बहुत ही ख़ास है ये। वही सादी सी मटर, वही सादी सी मेथी। आज हम बनाएँगे मलाई मेथी मटर, जो कि आप रेस्टोरेंट में जा कर के खाते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाले हैं आज की ये मेथी मलाई मटर। तो लास्ट तक बने रहिएगा।
हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे जी, मैं हूं प्रियंका डल। मेरे चैनल Veg Foodlover में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए तो आज की डिश बनाना शुरू करते हैं।
ये मैंने मेथी ले ली है ढाई cup. आप तीन cup भी ले सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर चाहिए मेथी का तो आप तीन cup भी ले सकते हैं। मैंने ढाई cup लिए हैं। इसे मैंने अच्छे से पत्ते तोड़ लिए हैं। अब इसके मैंने अच्छे से काट लिया है और काट करके अच्छे से इसे अब धो लेंगे अच्छे से। ढाई cup मैंने लिया है मेथी और ये मैंने ले ली है मटर, हरे मटर मैंने लिए है डेढ़ cup. ये फ्रेश मटर है, आजकल मार्केट में बहुत ही ज़्यादा मिल रहे हैं। इसे भी मैंने अच्छे से धो लिया है मटर को। फिर मैंने ये ले ली है मलाई, दूध की मलाई ली है मैंने एक cup. आप चाहें तो फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं। अगर आप फ्रेश क्रीम लेंगे तो वो आधा cup ही डालें। अगर घर की मलाई डालें तो एक cup डालें अच्छे से। उसे फेंट लिया है मैंने। फिर मैंने ले लिया एक कोई भी बर्तन, उसमें डालेंगे पानी। तीन cup के करीब मैंने पानी डाला है इसमें। ये देखेंगे पानी को अच्छे से गर्म कर लेंगे हम। पानी में अच्छे से बॉईल आने लगी है। अब इसमें हम डाल देंगे मटर। मटर को अच्छे से हमने धो करके पहले ही रख लिया था। अब इसे ढक करके पाँच मिनट के लिए हमने पकाना है, यानी हल्का हल्का मटर पक जाए। पाँच मिनट के लिए ढक करके पकाएँगे। ये देखेंगे पाँच मिनट के बाद देखेंगे तो मटर का रंग तो वैसे ही है, यानी हरा हरा ही है और ये अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसे हम निकाल करके रख देंगे, नहीं तो अगर गर्म पानी में पड़े रहे तो और भी ज़्यादा ये सॉफ्ट हो जाएँगे। देखेंगे मैंने निकाल दी है एक प्लेट में। अब मैंने ये ले लिया है मसाला, ये मैंने ले लिया है लहसुन, दस से बारह का लिया मैंने लहसुन के लिए है और ये मैंने लिया है पाँच हरी मिर्च। फिर मैंने ये ले लिया दस काजू और ये मैंने ले लिया दो inch अदरक जिसे कि मैंने काट लिया है। ये मैंने ले लिया दो प्याज, इसे भी मैंने बड़ा बड़ा काट लिया है। ये मैंने ले लिया दो टमाटर, इसकी भी मैंने बीज निकाल करके इसे काट लिया है। अब हम करेंगे इसे तड़के को भूनेंगे। पहले ले लेंगे हम एक फ्राई पैन, उसमें डाल देंगे सरसों का Oil एक चम्मच। आप कोई भी कुकिंग Oil ले सकते हैं, पर सरसों का Oil डालेंगे तो उससे बहुत ही टेस्ट अच्छा आएगा। ये मैंने मेथी को अच्छे से धो करके रख लिया था। अब इसे भी मेथी को हम थोड़ा सा पहले भून लेंगे, यानी Oil में अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। ये बहुत ही श्रिंक हो जाएगी मेथी। ये देखेंगे हमने ढाई cup की मेथी ली थी, ये देखेंगे बिल्कुल श्रिंक हो गई है, यानी आधा सा एक cup बन चुकी है, यानी आधा cup ही होगा। अब इसे साइड पे रख देंगे। फिर ले लेंगे एक फ्राई पैन, फिर उसमें डालेंगे एक चम्मच Oil. अब उसमें हम डालेंगे लहसुन और डाल देंगे इसमें हरी मिर्च, अदरक डाल करके थोड़ा सा ऐसे भून लेंगे।
लहसुन का पका हुआ का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है सब्जी में। ये देखेंगे हल्का हल्का मैंने भून लिया है। फिर इसमें हम डाल देंगे प्याज, इसे भी हल्का सा चला लेंगे, यानी ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। हल्का सा चलाने के बाद फिर इसमें हम डालेंगे काजू भी डाल देंगे और टमाटर भी इसमें डाल देंगे। फिर अच्छे से मिक्स करके इसे थोड़ी देर के लिए हम पकाएंगे, यानी मसाले को हमने सॉफ्ट होने तक पकाना है। गैस को चाहे आप तेज़ रख दीजिए चाहे स्लो रख दीजिए, पर बीच बीच में चलाते रहिएगा। फिर इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच नमक, जिससे कि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने नमक को, थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। आप चाहे तो ढक करके पकाइए, चाहे तो ऐसे भी, भी पका सकते हैं। ये देखेंगे थोड़ी देर के बाद देखेंगे तो मसाला जो है अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। आप चाहे तो इसे ठंडा कर कर भी पीस सकते हैं। ये देखेंगे थोड़ी देर के बाद हल्का हल्का सा ठंडा हो गया है, अभी भी थोड़ा सा गर्म है। मैं इसे अब पीस लूँगी, इसका पेस्ट बना लूँगी अच्छे से। इसमें कोई पानी पुनी नहीं डालना, ये अच्छे से अपने आप ही पिस जाएगा। ये देखेंगे ये अच्छे से पिस गया है, एकदम पेस्ट बन करके तैयार हो गया है इसका। फिर ले लेंगे हम एक फ्राई पैन, उसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच Oil डाल देंगे। Oil को अच्छे से गर्म कर लेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे खड़े मसाले। मैंने ये ले लिया है जीरा आधी छोटी चम्मच, एक ले लिया बड़ी इलायची, दो ले लिया है लौंग और दो ले लिया मैंने तेज पत्ते। फिर इसमें हम डाल देंगे, इसे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अच्छे से इसे भून लेंगे थोड़ी देर के लिए। जब वो गाइस हमारी सब्जी बन जाती है तो उसके बाद ही खड़े मसाले आप निकाल सकते हैं, उसका फ्लेवर बीच में चला जाता है। ये देखेंगे मैंने इसमें डाल दिया मसाला, यानी जो हमने पीसा था वो अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे पकने के लिए। फिर इसमें हम डालेंगे मसाले, यानी इसमें डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर आधी छोटी चम्मच। ये मैंने लिए कश्मीरी लाल मिर्च, ये तीखी नहीं होती, ये भी डाल देंगे आधी छोटी चम्मच, इससे रंगत अच्छी आएगी। फिर इसमें हम डाल देंगे धनिया पाउडर एक छोटी चम्मच और डाल देंगे हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच। अच्छे से मिक्स कर देंगे जो हमने मसाले डाले हैं। नमक तो हमने पहले ही डाल दिया था, अब नहीं डालेंगे इसमें हम नमक। ये देखेंगे इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। जो हमारा मसाले वाला जग था उसमें थोड़ा सा हमने पानी डाला है उसमें से, ताकि जो मसाला है वो भी अच्छे से पानी में मिक्स हो जाए। देखेंगे मैंने इसमें पानी डाल दिया है, थोड़ी देर के लिए इसे ऐसे पकने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ी देर के बाद देखेंगे तो देखेंगे आपका ये जो ये मसाला है अच्छे से भून चुका है, इसका कलर भी चेंज हो गया है, पहले से कलर भी चेंज हो गया है और अच्छे से पानी जो इसमें था वो अब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे मटर।
मटर डाल देंगे, साथ ही में मेथी भी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप कहेंगे मेथी मलाई मटर बना रहे हैं, मलाई तो अभी तक डाली ही नहीं, मलाई भी डालेंगे। ये पहले अच्छे से मिक्स कर देंगे मटर और मेथी को। इसे ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे एक से दो मिनट के लिए, ताकि जो मसाले हैं अच्छे से मेथी और मटर में अब्जॉर्ब हो जाए। ऐसे कोई कह ही ना सके कि हमने अलग से इसे बॉईल किया था। अब इसे ढक करके हमें थोड़ी देर के लिए पकाना है, यानी दो से तीन मिनट के लिए। ये देखेंगे दो से तीन मिनट के बाद देखेंगे तो अच्छे से ये मिक्स हो गए हैं। अब कोई कह ही नहीं पाएगा कि हमने मटर को अलग बॉईल किया था। अच्छे से मिक्स कर देंगे, थोड़ी देर के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे पकने के लिए। फिर इसे हम चलाएंगे। ये देखेंगे अच्छे से हो गया ये गाढ़ी। अब इसमें हम डालेंगे हमारी जो हमने रखी थी दूध की मलाई, मैंने इसे अच्छे से फेंट करके रखा है, वो इसमें डाल देंगे। 1 cup मैंने ली थी, डाल करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखेंगे ये गरम गरम में अच्छे से मिक्स हो जाएगी, अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसे एक बॉईल आने तक पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है मलाई डाल के, बस एक बॉईल आने तक पका लीजिए। ये देखेंगे बॉईल आ गया है, अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे अच्छी महक के लिए धनिया, दो चम्मच मैंने धनिया लिया वो डाल दिया, अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसे हम करेंगे सर्व। ये हमारी methi malai matar बन करके तैयार है गाइस, बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। आप भी ये रेसिपी ट्राई कीजिए। आपको ये रेसिपी कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा, आपको ये बेहद पसंद आएगी। अगर आप एक बार खाएंगे तो बार-बार खाते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.